दोस्तों, जब NASA अपने Space Shuttle को use करता था तो यही लगता था कि यही है Space Exploration का भविष्य, पर इस Space Vehicle में बहुत कमियां थी, जिस वजह से 2011 में इसे retire करना पड़ा। लेकिन दोस्तों, Space Shuttle जैसा ही एक दूसरा Space Plane launch होने वाला है। इसे Colorado में Sierra Nevada Corporation के द्वारा बनाया जा रहा है। इसका नाम है Dream Chaser. ये space plane Dream Chaser International Space Station के लिए NASA के Commercial Resupply Services में काम में लिया जाएगा, जैसे SpaceX का Dragon capsule और Northrop का Cygnus module है। लेकिन दोस्तों, ये कोई module नहीं है, ये है एक Plane। ये अर्थ पर वापस land भी करेगा। इस Space Plane को 15 से ज़्यादा बार use किया जा सकेगा, जिससे ISS पर कार्गो भेजने की लागत में भारी कमी आएगी। इस Space Plane Dream Chaser को एज ए क्रूड व्हीकल बनाने पर काफ़ी पहले से काम चल रहा था, बट 2014 में NASA ने SpaceX और बोइंग को कॉमर्शियल क्रू कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए चुना। इसके बाद SNC ने इसमें कई चेंजेस किए और इसे कार्गो व्हीकल के रूप में बनाया। Dream Chaser अब कई मानकों को पास कर चुका है। इसे 2021 में यूनाइटेड Launch अलायंस के वॉल्कन सेंटर रॉकेट में रखकर Launch किया जाएगा। स्पेस में पहुंचने के बाद ये इससे अलग हो जाएगा और स्पेस स्टेशन से डॉक कर सकेगा। Dream Chaser 5500 kilo pressurise unpressurise cargo जैसे वाटर, फूड और साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स को स्पेस स्टेशन तक पहुंचा सकेगा, जो कि SpaceX के ड्रैगन कार्गो 1500 किलो और सिग्नस के 3700 किलो से काफ़ी ज़्यादा है। इसके पास एक सेपरेट कार्गो मॉड्यूल है जिसे 3400 किलो स्पेस स्टेशन के वेस्ट से फिल किया जा सकता है। जब ये अर्थ पर वापस री एंट्री करने वाला होगा तो इस गार्बेज मॉड्यूल को रिलीज कर दिया जाएगा, जिससे ये एटमॉस्फेयर में बर्न होकर ख़त्म हो जाएगा। Dream Chaser 2021 से 2024 तक NASA के लिए कुल 6 कार्गो मिशंस करने वाला है। अगर सब कुछ प्लान के मुताबिक सही चलता है तो इसे ह्यूमन स्पेस फ्लाइट के लिए use किया जा सकता है, जो कि Space Exploration में क्रांतिकारी बदलाव होगा। इसरो का RLV TD programme भी इससे काफ़ी मिलता जुलता है। इसमें भी एक Space Plane को रॉकेट पर बिठाकर Launch किया जाएगा। निश्चित ऊंचाई पर पहुंचने के बाद ये Space Plane इससे अलग हो जाएगा।
उसके बाद पेलोड यानी जैसे सैटेलाइट इससे निकलकर अलग हो जाएगा और अपने केमिकल बूस्टर्स की मदद से अपने ऑर्बिट में चला जाएगा। ये शटल वापस ग्लाइड करता हुआ अर्थ पर रिटर्न आ जाएगा। अब अर्थ पर ये या तो वाटर पर लैंड करेगा या अर्थ सरफेस यानी रनवे पर। यानी दोस्तों भविष्य अब इन्हीं तरह के स्पेस प्लेन्स का है। जैसे जैसे ये टेक्नोलॉजी विकसित होती जाएगी ये और भी एडवांस और सस्ती हो जाएगी, जिसके बाद केवल कुछ एस्ट्रोनॉट्स ही नहीं, अर्थ से बहुत से लोग टिकट लेकर स्पेस की यात्रा कर पाएंगे।